Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ PCS platform. और आज हम डिस्कस करेंगे green deposit से रिलेटेड क्या फ्रेमवर्क जो है वो RBI के द्वारा रिलीज किया गया है, green deposit क्या होता है, green washing क्या होता है, ये सभी इंपॉर्टेंट टर्म्स को आज हम समझने की कोशिश करेंगे। And it is very important for your GS paper 3। और ये आपसे Prelims में भी पूछे जा सकते हैं, green deposits क्या होता है, green washing क्या होता है, ये सभी चीजें, ये सभी टर्म्स आपसे एज इट इज Prelims में पूछे जा सकते हैं। तो फ्रेमवर्क क्या है, ठीक है, फ्रेमवर्क क्या है, Reserve Bank of India की अगर हम बात करें तो एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो है बैंक्स के लिए, ठीक है, एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बैंक्स के लिए, ठीक है, बैंक्स के लिए रिलीज किया गया RBI के द्वारा, जिसमें जो बैंक्स हैं जो green deposit एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो green deposits एक्सेप्ट कर रहे हैं वो किस तरीके से एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, कहां इन्वेस्टमेंट हो रही है ये बताएंगे, ठीक है, कितना green deposit हो रहा है ये डिस्क्लोज करेंगे, और कहां पे ये जो green deposit है ये इन्वेस्ट नहीं किया जाएगा ये भी इस फ्रेमवर्क में प्रॉपरली डिजाइन किया गया है। पर उससे पहले हम ये समझेंगे कि green deposits होते क्या हैं। जब हम कमाना शुरू करते हैं, ठीक है, और middle class middle class family के लोग जब कमाना शुरू करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है सेविंग्स, ठीक है, सेविंग्स सबसे इंपॉर्टेंट होती है। अब सेविंग्स के लिए क्या लोग करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, एफडी में इन्वेस्ट कर सकते हो आप, ठीक है, एसआईपी में इन्वेस्ट कर सकते हो आप, ठीक है, कुछ इंश्योरेंस ले सकते हो, कुछ भी, कुछ भी, ताकि आपकी जो सेविंग्स है, ठीक है, एक तो ये सेविंग्स रहे, साथ ही साथ ये सेविंग्स बढ़ती भी रहे, ठीक है, ये सेविंग्स बढ़ती भी रहे। तो ये हो गया आपका नॉर्मल इन्वेस्टमेंट, ठीक है, ये हो गया आपका नॉर्मल इन्वेस्टमेंट, रेगुलर इन्वेस्टमेंट। अब सपोज करिए मैं हूं, ठीक है, मुझे एनवायरमेंट से बहुत ज्यादा प्यार है, हालांकि मुझे रियलिटी में भी एनवायरमेंट से बहुत ज्यादा प्यार है, ठीक है, मुझे एनवायरमेंट से बहुत ज्यादा प्यार है। अब मेरे पास जो पैसे हैं, ठीक है, मेरी जो सेविंग्स है, ठीक है, मेरी जो सेविंग्स है, मेरी जो सेविंग्स है, मुझे कहीं इन्वेस्ट करनी है, पर मैं ये चाहता हूं कि जो मेरा इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, जो मैं सेविंग्स अपनी इन्वेस्ट कर रहा हूं, वो बैंक्स सिर्फ उन्हीं प्रोजेक्ट्स पे इन्वेस्ट करें जिससे इन्वायरमेंट पे कुछ अच्छा इफेक्ट आ रहा हो, ठीक है, कुछ पॉजिटिव इफेक्ट आ रहा हो। यानी कि अगर मैं अपनी सेविंग्स green deposits में इन्वेस्ट कर रहा हूं तो बैंक का काम यह है कि वो मेरे सेविंग्स जो मैं जो मैं एज green deposit जमा कर रहा हूं वो ऐसे प्रोजेक्ट्स में ना इन्वेस्ट करें, बैंक्स जो है, बैंक्स ऐसे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट ना करें जहां पे नेगेटिव इंपैक्ट एनवायरनमेंट पे आ सकता है। तो ये होता है आपका green deposit, यानी कि नॉर्मल नॉर्मल इन्वेस्टमेंट की तरह ही होता है, पर green deposits की बात करें तो यहां पे क्या होता है, यहां पे जो बैंक्स हैं, ठीक है, अब देखो बैंक्स कैसे इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, पर्सन ए है, पर्सन बी है, पर्सन ए है, पर्सन बी है, इसने अपनी सेविंग्स जो है, ठीक है, पर्सन ए ने अपनी सेविंग्स बैंक में रखी, अब बैंक फर्दर इसे इन्वेस्ट करेगा, ठीक है, अब बैंक इसे फर्दर इन्वेस्ट करेगा, कहीं भी कर सकता है, नॉर्मल सेविंग है, ठीक है, दिस इज नॉर्मल सेविंग या normal investment. Person B, person B environment, ठीक है, एनवायरमेंट से बहुत प्यार करता है, पर्यावरण से बहुत प्यार करता है, और इसने अपनी सेविंग एज green deposit, ठीक है, एज green deposit इन्वेस्ट करी। अब बैंक का क्या काम रहेगा, बैंक्स का काम ये रहेगा कि ये जो सेविंग्स है, ठीक है, ये जो सेविंग्स है ये सिर्फ उस ही प्रोजेक्ट्स में जाएं जहां पे Climate Change से फाइट करी जा सकती है, ठीक है, Climate Change से फाइट की जा सकती है, ठीक है, Climate Change से फाइट की जा सकती है। ये डिफरेंस होता है नॉर्मल सेविंग्स या नॉर्मल इन्वेस्टमेंट या green deposits के बीच में, बस दैट्स इट। यानी कि green deposits, ठीक है, the only major difference is that banks promise to earmark the money that they receive as green deposits towards environment friendly projects, that's it. Green deposit और नॉर्मल डिपॉजिट में यही डिफरेंस होता है कि जो green deposits हैं, ठीक है, उसे कहां इन्वेस्ट किया जाएगा, सिर्फ एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में ही, environment related environment friendly projects में ही इन्वेस्ट किया जाएगा। पर हो क्या रहा था, हो ये रहा था कि कोई पर्सन है, उसने green deposits, ठीक है, green deposits, ठीक है, green deposits इन्वेस्ट किए। अब बैंक्स क्या कर रहा था, बैंक्स जो है वो बातें, ठीक है, बैंक से कह रहा था कि हाँ हम सारे जो green deposits हैं वो एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं, सारी चीजें। पर जब प्रॉपर चेकिंग की गई तो जो इंपैक्ट बैंक के द्वारा बताया जा रहा था, ठीक है, बैंक के द्वारा बताया जा रहा था कि green deposits बहुत ही बड़े एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में जो है वो इन्वेस्ट किए जा रहे हैं, इससे बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट होगा, पर जितनी बड़ा इंपैक्ट की बात बैंक्स के द्वारा की जा रही थी उतना बड़ा इंपैक्ट रियलिटी में नहीं था। यानी कि अगर मैं अपने green deposits इन्वेस्ट कर रहा हूं तो मेरा शायद जो इन्वेस्टमेंट है वो उतना इंपैक्ट नहीं क्रिएट कर पा रहा है जितना वो कर सकता था। यानी कि जो पैसा मैं दे रहा हूं वो शायद प्रॉपरली पूरी तरीके से एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में नहीं इन्वेस्ट हो रहा होगा, शायद कहीं और इन्वेस्टमेंट या शायद कोई और प्रोजेक्ट्स में भी इन्वेस्ट हो रहा है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं Green Washing, ठीक है, इसको कहते हैं Green Washing. ये टर्म ध्यान रखना भैया, क्या कहते हैं, Green Washing. यानी कि Green Washing ये होता है, Green Washing ये होता है कि अगर मैंने green deposits अपने इन्वेस्ट किए हैं, ठीक है, अब बैंक का काम यह है, बैंक का काम यह है कि जो मेरे green deposits हैं वो सिर्फ एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में ही लगाएं, पर वो पैसा जो है, वो जो मेरे डिपॉजिट्स हैं वो पूरी तरीके से एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में नहीं जा रहे हैं, उसका कुछ पार्ट जा रहा है, पर उसका कुछ पार्ट ऐसे प्रोजेक्ट्स में भी जा रहा है जो शायद एनवायरमेंट पे नेगेटिव इफेक्ट या नेगेटिव इंपैक्ट डाल सकते हैं, तो उसको कहते हैं Green Washing.
समझ में आ गया green deposit क्या है, green deposit क्या है और green washing क्या है। ये आपसे एज इट इज Prelims में पूछे जा सकते हैं, इन टर्म्स को ध्यान रखना, ठीक है। इन टर्म्स को क्या रखना, इन टर्म्स को ध्यान रखना। अब जो नया फ्रेमवर्क है RBI ने क्यों रिलीज किया, ठीक है, ये फ्रेमवर्क क्यों रिलीज किया, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जो green washing है उसे रोकने के लिए और प्रॉपरली बैंक ये डिस्क्लोज करे कि हाँ कितना इन, कितना डिपॉजिट्स आ रहे हैं एज green deposits और वो green deposit जो है वो कितने किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट हो रहे हैं और किस प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए, ये सारी चीजें बताई गई हैं। पहला काम क्या है, बैंक का काम यह है कि उन्हें एक सेट ऑफ रूल्स और पॉलिसी बनानी है, ठीक है, एक सेट ऑफ रूल्स और पॉलिसी बनानी है जो कि वो पॉलिसी को अप्रूव कौन करेगा, उनके रिस्पेक्टिव बैंक के बोर्ड्स के द्वारा अप्रूव होगी। उसके बाद ये पॉलिसी, ठीक है, उसके बाद ये पॉलिसी आगे बढ़ेगी और ये पॉलिसी किसके लिए है, green deposit कस्टमर्स के लिए, ठीक है। उसके बाद ये जो रूल्स, ये जो रूल्स, ये जो पॉलिसी है, ये जब बन गई है, इसको ओके कर दिया, थम्स अप कर दिया बैंक बोर्ड्स के द्वारा, इसके बाद ये सभी रूल्स को पब्लिक के लिए, पब्लिक के लिए ओपन करना है, ठीक है, पब्लिक के लिए ओपन करना है, चाहे वो बैंक की वेबसाइट पे कर सकते हैं या बैंक में कोई आ रहा है, ठीक है, आप फिजिकली आप बैंक में विजिट कर रहे हो तो जो बैंक के एम्प्लॉयज है वो कन्वे कर सकते हैं, ये सारी चीजें बतानी है, ठीक है। साथ ही साथ ये बताना है कि कितना जो green deposit अमाउंट है वो कितना रिसीव किया जा रहा है, ठीक है, कितने इन्वेस्टमेंट आ रहे हैं एज green deposit. साथ ही साथ ये जो ग्रीन, ये जो डिपॉजिट्स हैं वो कितना अलॉट किए जा रहे हैं वेरियस ग्रीन प्रोजेक्ट्स के दौरान, ठीक है, और इस प्रोजेक्ट्स में कितना इंपैक्ट पड़ेगा। यानी कि बैंक को क्या करना है, बैंक को सबसे पहले <clears throat> बैंक को सबसे पहले एक सेट ऑफ रूल्स पॉलिसीज बनानी है जो कि अप्रूव की जाएगी बैंक बोर्ड्स के द्वारा। उसके बाद वो जब पॉलिसी बन जाएगी, वो जो रूल्स बन जाएगा उसे पब्लिक के लिए ओपन करना है, ठीक है, चाहे बैंक की वेबसाइट के थ्रू कर सकते हैं या पैम्पलेट कैसे भी कर सकते हैं। उसके बाद जितना भी green deposits आ रहे हैं, ठीक है, जितने भी green deposits आ रहे हैं बैंक के पास, उसे बताना होगा, उसे डिस्क्लोज करना होगा कि इतना अमाउंट हमारे पास एज green deposits आया है। उसके बाद कितना अमाउंट इस green deposit से किसी स्पेसिफिक ग्रीन प्रोजेक्ट्स पे इन्वेस्ट किया जा रहा है बैंक के द्वारा, और उसके बाद वो जो प्रोजेक्ट पे इन्वेस्ट हुआ है उसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है एनवायरनमेंट पे, यह भी डिस्क्लोज करना है बैंक को, ठीक है। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव यही है कि green washing रोकी जा सके, और इन सब के बाद भी एक थर्ड पार्टी रहेगी, ठीक है, एक थर्ड पार्टी रहेगी, ठीक है, एक थर्ड पार्टी रहेगी जो कि जिसका काम यह रहेगा कि जो बैंक्स क्लेम कर रहा है, ठीक है, जो बैंक्स क्लेम कर रहा है या जो बैंक्स कह रहा है, ठीक है, जो बैंक्स क्लेम कर रहा है या जो बैंक्स कह रहा है, ये कितना सच है, ये कितना झूठ है, इसको वेरीफाई किया जा सके। साथ ही साथ इस फ्रेमवर्क में यह भी बोला गया है, यह भी बताया गया RBI के द्वारा कि किन प्रोजेक्ट्स में जो green deposits हैं वो इन्वेस्ट नहीं करेगा बैंक। कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं? ऐसे प्रोजेक्ट जहां पे फॉसिल फ्यूल्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है, ऐसे प्रोजेक्ट जहां पे न्यूक्लियर पावर इन्वॉल्व है, ठीक है, ऐसे प्रोजेक्ट जहां पे टबैको इन्वॉल्व है, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजें इन्वायरमेंट के इन्वायरमेंट के लिए फ्रेंडली नहीं है। तो इसी वजह से इसी वजह से इन सभी प्रोजेक्ट्स पे जो green deposits है वो बैंक डिपॉजिट नहीं कर पाएगा। तो इस फ्रेमवर्क को बनाने का रूल यही है कि भाई अगर मैं एक अपना green deposit, अपनी सेविंग्स जो है वो इन्वेस्ट कर रहा हूं बैंक में, तो ऑब्वियस सी बात है जिस ऑब्जेक्टिव से मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं, ठीक है, कि भैया एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में मेरे पैसे लगे वो साकार हो, ठीक है, जो मेरा ऑब्जेक्टिव है वो पूरा हो, साथ ही साथ जो green washing है, जो green washing है यानी कि जो पैसे, जो डिपॉजिट मैं मैं बैंक में दे रहा हूं, शायद उससे 20% इंपैक्ट हो सकता है एनवायरमेंट पे, अच्छा हो सकता है, पर शायद वो इंपैक्ट क्योंकि बैंक प्रॉपरली उस प्रोजेक्ट में मेरे डिपॉजिट इन्वेस्ट नहीं कर रहा, तो शायद इंपैक्ट शायद 10% हो या इवन 5% हो। तो इसको रोकने के लिए, जिसे green washing कहते हैं, मैं आपको समझा चुका हूं, इन सब चीज को रोकने के लिए RBI ने एक नया फ्रेमवर्क जो है वो बैंक्स के लिए रिलीज किया है। सो ये आपके एनवायरमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ ये आपके इकोनॉमिक्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर कोई डाउट रहेगा, चाहे वो green deposits हो, चाहे वो green washing हो, किस वजह से ये फ्रेमवर्क आया है, अगर कोई भी डाउट होगा तो आप अपने डाउट जो है वो कमेंट्स में पिन डाउन कर सकते हैं। सेशन को एंड करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दूंगा, स्टेट psc के स्मार्ट कोर्सेज StudyIQ की द्वारा लॉन्च हो गए हैं, वेबसाइट या ऐप पे जाके एनरोल कर सकते हो। गलती से ये प्राइस मत पे कर देना, मेरा कोड लगाओगे आर एस लाइव, ठीक है, जैसे ही मेरा कोड लगाओगे R S live, you will be able to purchase any of your respective state PSC's smart courses on a discounted price and the price is four triple nine, that's it. तो मेरा कोड जो है आर एस लाइव वो लगाओगे तभी जो है आपको ये डिस्काउंटेड प्राइस पे कोर्सेज मिलेंगे। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।